दोस्तों, आज एक कहानी याद आई, सोचा आपको बता दूं। एक व्यक्ति एक मंदिर जा रहा था, उसको एक मंदिर जाना था, तो उसने टैक्सी वाले से बोला कि भाई मेरे को उस मंदिर जाना है, कितने रुपए लगोगे? टैक्सी वाले ने बोला भैया मैं तीन सौ रुपये लूँगा। और वो चिल्लाने लगा उसके ऊपर, भाई तुम तो नए आदमी को लूट लेते हो, इतने थोड़े रुपये थोड़ी लगते हैं, इतने पास ही तो है वो, उसके तुम तीन सौ रुपये ले रहे हो। और वो इतना झिन्ना झिन्ना के बोल बोल के वो अपना थोड़ी देर में पैदल चलने लग गया। बहुत देर पैदल चल गया, काफ़ी दूर पैदल चल गया। तो फिर पीछे से एक टैक्सी आ रही थी, उसने रोका, भाई चलो इससे पूछ लेता हूँ। वो देखा तो वो वही बंदा था जो अभी निकला था, जिससे वो लड़ाई करके निकला था, वही बंदा था। उसने फिर पूछा उससे कि भैया मंदिर जाना है मुझे, कितने रुपये लोगे? कह रहा जी छः सौ लूँगा। वो फिर पागल हो गया, कह रहा यार अभी तो तूने तीन सौ ले रहा था, अभी तो यहाँ छः सौ ले रहा है, तुमने मचा क्या रखा है लूट ये। तो उस बोला भैया आप जो है मंदिर की उल्टी दिशा में जा रहे हैं, आप मंदिर की तरफ तो जा ही नहीं रहे, मंदिर की तरफ जाते तो पैसे कम हो जाते, आप जा रहे हो उल्टी दिशा में तो पैसे बढ़ गए। तो इसलिए हमें अपनी दिशा चुनना बहुत ज़रूरी है। कहीं हम गुस्से में या जल्दबाजी में या झन्ना कर कहीं गलत दिशा में तो नहीं चले जा रहे। इसलिए कोई भी डिसीजन, कोई भी निर्णय लेना आपको हो तो गुस्से में नहीं लेना चाहिए। अब बताओ ना, उसको जाना था मंदिर की तरफ, वो उल्टा भाग गया मंदिर से, और तीन सौ के बजाय उसे छः सौ रुपये देने पड़े, और वो चुपचाप बैठ गया गाड़ी में, क्योंकि अब पता है कि अब चलने की उसकी हिम्मत नहीं है, चलना पड़ेगा तो काफ़ी उल्टा चलना पड़ेगा। तो वो चुपचाप तीन छः सौ में बैठ गया। कहाँ तीन सौ में बात हो रही थी, कहाँ वो छः सौ में बैठ गया। तो इसलिए कोई भी डिसीजन लेना गुस्से में मत लेना, जल्दबाजी में मत लेना। हर डिसीजन को ये सोच के लेना कि क्या ये मेरे goal में काम आएगा, जो मैंने goal सेट कर रखा है क्या ये उसमें काम आएगा। आएगा कर दो, नहीं आएगा मत करो। धन्यवाद।